नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel S1 coaching centre में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग एक बार फिर से Railway science का प्रैक्टिस सेट करेंगे, ठीक है, जिसमें आज के वीडियो में हम लोग प्रैक्टिस सेट 22 यानी कि 22 करेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस सेट 21 तक ऑलरेडी चैनल पर अपलोड हो चुका है, जिसने नहीं देखे हैं वो ऊपर के आई बटन या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो देखिए, आज के प्रैक्टिस सेट का सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से वायरस के द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तो बताइए इनमें से कौन सा रोग वायरस के द्वारा फैलता है? क्षय रोग, प्लेग, टाइफाइड या फिर पोलियो। तो देखिए यहाँ पे क्षय रोग, प्लेग और टाइफाइड ये तीनों जो होता है ये बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है, ठीक। पोलियो जो हो जाएगा ये आपका वायरस के द्वारा फैलता है, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए कुछ और भी इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए वायरल रोगों में से कुछ चेचक हो गया, उसके बाद खसरा हो गया, एड्स हो गया, पोलियो हो गया, ये सब होता है वायरल के द्वारा फैलने वाला रोग, ठीक है। उसके बाद प्रोटोजोआ के द्वारा देख लीजिए, जैसे कि मलेरिया हो गया, ये सब प्रोटोजोआ के द्वारा फैलता है। उसके बाद कवक के द्वारा देख लीजिए, जैसे कि कवक के द्वारा क्या क्या होता है, एथलीट फुट होता है, दाद होता है, गंजापन होता है, तो ये सब होता है कवक के द्वारा फैलने वाला रोग, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो देखिए क्या है, सिल्वर पर काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न हो जाता है? तो बताइए जो सिल्वर होता है, जो चांदी होता है, उस पर काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न होता है? नाइट्रोजन के कारण, हाइड्रोजन के कारण, सल्फाइड के कारण या फिर कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। तो देखिए सिल्वर पर यानी कि चांदी पर जो काला धब्बा होता है वो होता है सल्फाइड के कारण, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड यानी कि एच टू एस की उपलब्धता के कारण सिल्वर सल्फाइड यानी कि ए जी टू एस की एक परत बन जाती है और चांदी अपनी चमक खो देती है और वह काला रंग प्रतीत होने लगता है, ठीक है। उसके बाद एक और चीज जान लीजिए कि चांदी का जो सिंबल होता है क्या होता है, एजी होता है, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर जान लीजिए कितना होता है, फोर्टी सेवन होता है। और यहीं पे देखिए ए यू, ए यू मैंने क्या होता है, और सोना का एटॉमिक नंबर याद रखिए कितना होता है, सेवेंटी नाइन होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन देखिए क्या है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग क्या है? तो बताइए प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग क्या है? शल्य चिकित्सा में, सांचा बनाने में, मूर्तियां बनाने में या फिर उपयुक्त सभी। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग हो जाएगा उपयुक्त सभी, ठीक है, यानी कि शल्य चिकित्सा में, सांचा बनाने में और मूर्तियां बनाने में, ये तीनों में उपयोग होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, ठीक है। देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग जो है वो सांचे, मूर्तियां और अन्य कृत्रिम आभूषण बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। उसके बाद और देख लीजिए हड्डी टूटने की स्थिति में भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग कास्ट बनाने के लिए किया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या है, क्या निमोनिया रोग से प्रभावित होने वाला शरीर का कौन सा भाग है? तो बताइए इनमें से कौन सा शरीर का भाग है जो निमोनिया रोग से प्रभावित होता है? फेफड़ा हो गया, छाती हो गया, यकृत है या फिर मस्तिष्क है। तो देखिए निमोनिया रोग से प्रभावित होने वाला जो शरीर का अंग है वो है फेफड़ा, ठीक है, लंग्स है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए, निमोनिया आपके फेफड़ों या फिर लंग्स में बैक्टीरिया, वायरस या कवक के कारण होने वाला एक संक्रमण रोग है। निमोनिया के कारण आपके फेफड़े के ऊतकों में सूजन हो जाती है और आपके फेफड़ों में तरल पदार्थ या फिर मवाद पैदा होने लगता है। उसके बाद देखिए, बैक्टीरियल निमोनिया आमतौर पर वायरल निमोनिया से अधिक गंभीर होता है, जो अक्सर अपने आप ठीक हो जाता है। अगर बैक्टीरियल निमोनिया हुआ तो वायरल निमोनिया से क्या होता है, ज़्यादा गंभीर होता है, क्योंकि वायरल निमोनिया क्या होता है, ठीक हो सकता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या है कि दूध से क्रीम कौन से बल के कारण अलग होता है? तो बताइए, दूध से क्रीम को किस बल के द्वारा अलग किया जा सकता है? गुरुत्व बल के द्वारा, घर्षण बल के द्वारा, अपकेंद्रीय बल के द्वारा या फिर अभिकेंद्रीय बल के द्वारा? तो देखिए, दूध से क्रीम को निकालने के लिए हम लोग अपकेंद्रीय बल का प्रयोग करेंगे, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए, अपकेंद्रीय बल एक ऐसा ही जड़त्वीय बल होता है, इसकी दिशा अपकेंद्रीय बल के विपरीत दिशा में होता है। कपड़ा सुखाने के मशीन हो गया, दूध से मक्खन निकालने की मशीन हो गया, ये सभी में अपकेंद्रीय बल सिद्धांत का प्रयोग होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है कि यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो बताइए, यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला जो यंत्र है वो क्या कहलाता है? इलेक्ट्रोमीटर, आमीटर, डायनेमो या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला जो यंत्र होता है वो कहलाता है डायनेमो, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, डायनेमो एक विद्युत उपकरण होता है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने का काम करता है। यह माइकल फैराडे के द्वारा खोजा गया था। विद्युत चुंबक प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है और यह जो है किस सिद्धांत पर काम करता है? तो विद्युत चुंबक प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या है कि श्वेत फास्फोरस किसमें डुबा कर रखा जा सकता है? तो बताइए, श्वेत फास्फोरस को किसमें डुबा कर रख सकते हैं? जल में, पेट्रोल में, किरोसिन में या फिर तारपीन तेल में? तो देखिए, श्वेत फास्फोरस जो है वो जल में डुबा कर रखना होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए, वायु के संपर्क में आने पर फास्फोरस स्वतः मतलब अपने आप प्रज्वलित हो जाएगा। फास्फोरस वायु में लगभग छियासी डिग्री फ़ारेनहाइट या फिर तीस डिग्री सेल्सियस पर प्रज्वलित होता है। वायु के शुष्क होने पर प्रज्वलन का तापमान अधिक होने लगता है। फास्फोरस को जल में रखा जाता है ताकि यह वायुमंडलीय ऑक्सीजन के संपर्क में आने से आग पकड़ने से बच सके। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखिए क्या है कि कौन सा कांच लेंस के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? तो बताइए कौन सा कांच है जो लेंस के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? फ्लिंट कांच, मृदु कांच, कठोर कांच या फिर पायरेक्स कांच?
तो देखिए जो लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त करते हैं उसका नाम है फ्लिंट कांच, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए कि ऑप्टिकल ग्लास उद्योग में फ्लिंट ग्लास किसी भी अत्यधिक अपवर्तक शीशा युक्त ग्लास को बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। लेंस और प्रिज्म हो गया, ये सब में उपयोग किया जाता है फ्लिंट कांच का, ठीक है, क्योंकि यह अधिकांश पराबैंगनी प्रकाश को अवशोषित करता है, लेकिन तुलनात्मक रूप से कम दृश्य प्रकाश को अवशोषित करता है। इसका उपयोग हो गया कहाँ पे, तो दूरबीन लेंस बनाने में किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जान लीजिए सोडा कांच या फिर इसको मृदु कांच भी बोलते हैं, तो इसका उपयोग कहाँ पर होता है, तो देखिए तो देखिए सोडा कांच या मृदु कांच का उपयोग जो है वो कांच के गिलास, दर्पण, खिड़की के शीशे, बिजली के बल्ब, बोतल और बर्तन इत्यादि बनाने में किया जाता है। पोटास कांच या फिर कठोर कांच का उपयोग कहाँ पर होता है, तो देखिए तो इसका प्रयोग प्रयोगशाला तंत्र बनाने के लिए किया जाता है, क्योंकि यह अम्ल की कार्रवाई के लिए अत्यधिक प्रतिरोधी होता है, ठीक है। यानी कि हम लोग बोल सकते हैं कि जो पोटास कांच हो गया या फिर कठोर कांच हो गया, इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो प्रयोगशाला में करते हैं, ठीक है। उसके बाद जानिए पायरेक्स कांच या फिर इसको ट्रेडमार्क भी बोलते हैं, तो एक प्रकार का कांच होता है और कांच के बर्तन जो गर्मी, रसायन और बिजली के प्रति प्रतिरोधी होता है। इसका उपयोग जो है वो रासायनिक उपकरण, पाइपिंग और थर्मामीटर और ओवन वेयर सहित औद्योगिक उपकरण बनाने के लिए किया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है कि आवाज या फिर ध्वनि की तीव्रता की इकाई क्या है, तो बताइए आवाज या ध्वनि की तीव्रता का इकाई क्या है, ग्राम, जूल, डेसिबल या फिर क्वांटम। तो देखिए आवाज की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, तो डेसिबल हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए अगर बोले कि ध्वनि को मापने वाला यंत्र कौन सा होता है, तो ध्वनि को मापने वाला यंत्र होता है ऑडियोमीटर, ठीक है। डेसिबल इसको डिनोट करते हैं कैसे, डीबी से, एक मात्रक होता है जिसका उपयोग ध्वनि की सापेक्ष प्रबलता को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। तो देखिए क्या है, हमारे हृदय का औसतन वजन कितना होता है, तो बताइए हमारे हृदय का औसतन वजन कितना होता है, तीन सौ ग्राम, दो सौ चालीस ग्राम, दो सौ अस्सी ग्राम या फिर तीन सौ ग्राम। तो देखिए हमारे हृदय का औसतन वजन होता है कितना, तीन सौ चालीस ग्राम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए हृदय का औसत वजन जो है वो पुरुष में अगर बात करें तो कितना होता है, अगर पुरुषों में बात करें तो वो होता है दो सौ अस्सी से तीन सौ चालीस ग्राम तक होता है, ठीक है। और अगर महिलाओं में बात करें तो वो होता है दो सौ तीस से दो सौ अस्सी ग्राम तक होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए क्या है कि रेगिस्तान में मृग मरीचिका बनने का क्या कारण है, तो बताइए रेगिस्तान में मृग मरीचिका बनने का क्या कारण है, प्रकाश का पूर्ण परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन, या फिर विभिन्न ऊंचाइयों पर वायु के घनत्व में अंतर, या फिर प्रकाश की सरल रेखीय गति।
तो देखिए रेगिस्तान में मृग मरीचिका बनने का कारण क्या है? तो प्रकाश का पूर्ण परावर्तन, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए मरीचिका विभिन्न घनत्वों की वायु की परतों पर प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होती है। एक रेगिस्तान में दिन के समय में रेत बहुत गर्म होती है और इसके संपर्क में हवा की परत गर्म हो जाती है और हल्की हो जाती है। हल्की हवा क्या होता है? ऊपर उठ जाती है और ऊपर उठने से क्या होता है? सघन हवा नीचे आ जाती है, ठीक है। और इस तरह से क्या होता है? प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन बनता है और जिससे क्या होता है? मृग मरीचिका बन जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या है कि पेंडुलम घड़ी किस मौसम में अक्सर तेजी से चलती है? तो बताइए जो पेंडुलम घड़ी होता है वो कौन सा मौसम में तेजी से चलने लगता है? गर्मी ऋतु में, शीत ऋतु में, वसंत ऋतु में या फिर वर्षा ऋतु में? तो देखिए पेंडुलम घड़ी जो है वो शीत ऋतु में अक्सर तेजी से चलता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए ऐसा क्यों होता है? देखिए ये जो पेंडुलम होता है ये क्या होता है, जब पेंडुलम की जो सुई होता है ये क्या होता है, अगर ठंडा में सिकुड़ जाता है और सिकुड़ने से क्या होता है, इसका जो ऑसिलेशन होता है, जो इसका दोलन होता है वो क्या होता है, वो तेजी से चलने लगता है, ठीक है। देखिए यही बात गर्मी में क्या होता है, धीमा हो जाता है, क्यों? क्योंकि इसका जो सुई होता है वो क्या होता है, गर्मी में एक्सटेंशन होता है, फैल जाता है, पर फैलने से क्या होता है, इसका जो ऑसिलेशन होता है, जो इसका दोलन होता है वो क्या होता है, धीमा पड़ने लगता है, ठीक है। इसीलिए गर्मी में धीमा चलता है और शीत में तेजी से चलता है, ठीक है। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए सर्दियों में वातावरण का तापमान कम हो जाता है तो पेंडुलम की लंबाई कम हो जाती है, इसीलिए दोलन, जिसको इंग्लिश में ऑसिलेशन बोलते हैं, दोलन की समयावधि भी कम हो जाती है। नतीजन क्या होता है कि पेंडुलम एक निश्चित समय में अधिक दोलन करता है, यानी कि सर्दियों में घड़ी क्या होता है, तेजी से चलने लगता है, ठीक है। जस्ट इसका ऑपोजिट होता है कब, गर्मियों में, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या है कि रंगीन टेलीविजन में किस रंग का प्रयोग नहीं होता है। बताइए इनमें से कौन सा रंग रंगीन टेलीविजन में प्रयोग नहीं होता है? लाल, हरा, नीला या फिर काला? तो देखिए लाल, हरा और नीला ये तीनों रंग प्रयोग होता है, काला रंग प्रयोग नहीं होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए टीवी में तीन मोनोक्रोम छवियां, मोनोक्रोम क्या होता है, जब दो या दो से अधिक रंग मिल करके एक रंग बना लेता है तो उसी को मोनोक्रोम कहते हैं, ठीक है। तो देखिए टीवी में तीन मोनोक्रोम छवियां होता है, कौन कौन, लाल, हरा और नीला। इसको इंग्लिश में बोलते हैं रेड, ग्रीन और ब्लू, ठीक है, इसको शॉर्ट में बोलते हैं आर जी बी। के तीन रंगों में से प्रत्येक को प्रसारित करके एक रंगीन प्रसारण बनाया जा सकता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए क्या है कि वनस्पति तेलों में कृत्रिम घी बनाने में कौन सा उत्प्रेरक कार्य करता है? तो बताइए वनस्पति तेलों में कृत्रिम घी बनाने में कौन सा उत्प्रेरक कार्य करता है? प्लेटिनम, निकेल, अमोनियम क्लोराइड या फिर मैग्नीशियम क्लोराइड। तो देखिए वनस्पति तेलों में कृत्रिम घी बनाने में हम लोग निकेल का प्रयोग करते हैं, ठीक है, उत्प्रेरक के रूप में, किसका, निकेल का, यानी कि ऑप्शन बी का राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए, निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में वनस्पति तेलों को गर्म करने से असंतृप्त वसा संतृप्त वसा में परिवर्तित हो जाती है, जिसे वनस्पति घी कहा जाता है। वनस्पति तेल असंतृप्त यौगिक होते हैं और इस प्रकार निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में वनस्पति तेलों को गर्म करने से असंतृप्त वसा संतृप्त वसा में परिवर्तित हो जाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या है कि मानव शरीर में लाल रक्त कण यानी कि रेड ब्लड सेल का निर्माण कहाँ पर होता है? तो बताइए कहाँ पर निर्माण होता है? हृदय पर, हृदय में, अस्थि मज्जा में, वृक्क में या फिर प्लीहा में? तो देखिए मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ पर होता है? तो अस्थि मज्जा में, ठीक है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं बोन मेरो, यानी कि ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सभी रक्त कोशिकाएं एक प्रकार की विशिष्ट कोशिका से बनती है जिसे स्टेम सेल कहा जाता है, ठीक है। जब एक स्टेम सेल विभाजित हो जाता है तो यह सबसे पहले अविकसित लाल रक्त कोशिका यानी कि रेड ब्लड सेल, श्वेत रक्त कोशिका यानी कि डब्ल्यू बी सी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल या फिर प्लेटलेट्स या फिर प्लेटलेट्स उत्पादक कोशिका बन जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए क्या है कि सफेद रक्त कण यानी कि व्हाइट ब्लड सेल का मुख्य काम क्या है? तो ये डब्ल्यू बी सी का मुख्य कार्य क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड को ले जाना, ऑक्सीजन को ले जाना, या फिर रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए डब्ल्यू बी सी का मुख्य कार्य क्या होता है? तो रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए श्वेत रक्त कोशिकाएं आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। आपकी आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली आपके शरीर में प्रवेश करने वाले संक्रमणों या विदेशी अणुओं का पता लगाती है और उनसे निपटती है। जो चीजें संक्रमण का कारण बनती है उन्हें हम लोग रोगजनक यानी कि रोगाणु कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या है कि कौन सा रक्त समूह सर्वाग्राही है, ठीक है। तो बताइए इनमें से कौन सा रक्त समूह सर्वाग्राही है? ए, बी, ओ या फिर ए बी। तो देखिए सर्वाग्राही हो जाएगा ए बी, ठीक है, और सर्वदाता कौन हो जाएगा? तो ओ हो जाएगा, ओ में भी कौन? ओ नेगेटिव, ठीक है। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए रक्त समूह ए बी वाले लोग सभी रक्त समूहों से रक्त प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि उनके प्लाज्मा में कोई प्रतिरक्षी नहीं होती है जो बाहरी आरबीसी को नष्ट करने का प्रयास करे। इस प्रकार उन्हें सर्वग्राही कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए क्या है कि सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो बताइए सेरेब्रम किससे संबंधित है? यकृत से, हृदय से, मस्तिष्क से या फिर त्वचा से? तो देखिए सेरेब्रम संबंधित है किससे? मस्तिष्क से, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए परमस्तिष्क, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सेरेब्रम, ठीक है, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है यह, जो मानव शरीर की विभिन्न कार्य क्षमताओं और महत्वपूर्ण प्रणालियों के लिए जिम्मेदार होता है। यह मस्तिष्क के प्रमुख हिस्सों में से एक होता है। यह दो भागों में बांटा होता है, एक भाग को दाहिना गोलार्ध और दूसरे भाग को बायां गोलार्ध कहते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या है कि मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो बताइए मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती है? बारह, तेरह, इकतीस या फिर तैंतीस? तो देखिए मनुष्य में मेरुदंड से इकतीस जोड़ी तंत्रिका निकलती है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए मेरुदंड, इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्पिनल कोड, ठीक है। मनुष्य में इकतीस जोड़ी तंत्रिका यानी कि स्पिनल नर्व्स निकलती है। यह तंत्रिकाएं रीढ़ की हड्डी से निकलती है और शरीर के अलग अलग भागों में जाकर के उन्हें संवेदनशीलता यानी कि सेंसरी और गतिविधियों यानी कि मोटर फंक्शंस को नियंत्रित करने का काम करती है। उसके बाद इस सेट का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस देखिए क्या है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? तो बताइए प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? पर मस्तिष्क में, अनुमस्तिष्क में, कशेरुक रज्जु में या फिर तंत्रिका कोशिका में? तो देखिए प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र होता है कहाँ पर? तो कशेरुक रज्जु में, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ और जानते हैं। देखिए प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कशेरुक रज्जु में उपस्थित होता है। प्रतिवर्ती क्रियाएं किसी उत्तेजना या जीव के आंतरिक या बाहरी परिवेश में परिवर्तन के प्रति अनैच्छिक और स्वचालित प्रतिक्रियाएं होती है। प्रतिवर्ती क्रिया प्राकृतिक हो सकती है, जैसे कि खांसी, छींकना। उसके बाद और है कि कुछ प्रतिवर्ती क्रियाएं वातानुकूलित या फिर अर्जित होती है, जैसे कि स्वादिष्ट भोजन की गंध से लार निकलना। तो बस इतना ही था फ्रेंड्स, कैसे लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अगले पार्ट को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।